हे गाइस, कैसे हैं आप सब। I hope you are doing well. I am Sandeep, welcome to CSE circle. तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे vision IAS 2021 test series number हमारा आज है 25, ठीक है। तो 25 ये टेस्ट नंबर हम लोग सॉल्व करेंगे। तो इसमें ये जीएस का फुल टेस्ट चल रहा है हमारा विजन का, ठीक है। तो इसका हमने 24 सॉल्व कर लिया था जो कि फुल टेस्ट था, ये 25 है। तो अगर आप लोगों ने पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप सारे के सारे वीडियो वहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। हमने एक से लगाकर 24 टेस्ट नंबर तक सॉल्व कर लिए हैं यहाँ पे, ठीक है। तो आगे की यही सीरीज बढ़ाते हुए हम चल रहे हैं टेस्ट सीरीज नंबर 25। और अब हम तो अब तो हमें टाइम भी मिल जाएगा क्योंकि नोटिफिकेशन भी आ गया है कि आ, मैंने जो पोस्ट थी, ठीक है, पोस्ट में डाल दिया था कि हमारा पेपर भी अब कैंसिल हो गया है, ठीक है। तो आप लोगों की अब चिंता करने की भी दिक्कत नहीं है कि आप लोग अब अपनी अच्छे से तैयारी कर सकते हैं आगे, ठीक है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पेज में, ठीक है। तो ये हमारा पूरा फुल सिलेबस रहने वाला है और इसको हम अच्छे से इसमें डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन नंबर है, तो इसमें कहा गया कि भारत सरकार की पहल युक्ति 2.0 के बारे में हमको बताना है कि कौन सा हमारा स्टेटमेंट सही है। तो फर्स्ट है कि यह कौशल विकास एवं उद्यमिता उद्यमशील मंत्रालय की एक पहल है। सेकेंड है कि इसका उद्देश्य उच्चतर शिक्षा संस्थानों में नवाचार और उद्यमिता की जो संस्कृति को बढ़ावा देना है, ठीक है। और थर्ड है हमारा कि नवाचार पर कार्य कर रहे भारतीय और विदेशी जो शैक्षणिक संस्थानों के लिए उपलब्ध है। तो देखो, ये जो युक्ति 2.0 स्टार्ट किया गया है, ये पहली बात तो ये हमारा उद्यम कौशल विकास और उद्यमशीलता मंत्रालय की पहल नहीं है, ये शिक्षा मंत्रालय की पहल है, तो ये हमारा गलत हो गया। और आप लोग बताओ, अच्छा बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि हमारा शिक्षा मंत्रालय जो है इस समय, इसका पहले अभी नाम बदला गया है, तो पहले क्या नाम था इसका, ठीक है, तो वो भी पूछ सकते हैं आपका। और सेकंड स्टेटमेंट तो हमारा सही है क्योंकि इसका उद्देश्य उच्चतर शिक्षा जो संस्थान है उसमें नवाचार और उद्यमिता की संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए ये युक्ति 2.0 स्टार्ट किया गया है और ये केवल भारतीय जो शिक्षण संस्थान है उसी में लागू होगा, ना कि विदेशी, ठीक है। तो हमारा थर्ड स्टेटमेंट भी गलत हो गया, तो हमारा ए वाला ऑप्शन सही है, केवल दो केवल दो स्टेटमेंट हमारा सेकेंड वाला सही है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर टू। तो इसमें कहा गया है कि सर्पों यानी जो सांप होते हैं, ठीक है, सर्पों के बारे में हमको बताना है, स्नेक के बारे में कि आ, कौन सा स्टेटमेंट हमारा सही है। तो फर्स्ट है कि सभी सर्प दिनचर हो दिनचर होते हैं, मतलब दिन में गमन करते हैं या अपना जो भी दिनचर्या है अपनी पूरी करते हैं, ठीक है। सेकेंड है कि सभी सर्प अनियत तापी होते हैं, उन्हें अपने शरीर के तापमान को नियंत्रित करना पड़ता है। सेकेंड है कि सभी सर्प अपनी त्वचा को केचिल के रूप में छोड़ते हैं क्योंकि यह उसके शरीर के आकार के साथ नहीं बढ़ती है। तो ये सही बात है क्योंकि वो समय समय पर केचिल को छोड़ते रहते हैं, ठीक है।
जो ऊपर की स्किन होती है वो अपनी निकाल देते हैं वो लोग, ठीक है। तो ये तो हमारा सही हो गया और सेकेंड वाला भी सही है क्योंकि ये अनियत तापी होते हैं, जितने भी ये जो सर्प होते हैं, ठीक है, ये अनियत तापी होते हैं, ये अपने ताप को नियंत्रित करते हैं, ठीक है। तो ये हमारा सेकेंड वाला स्टेटमेंट सही हो गया, लेकिन ये हमारा जो फर्स्ट वाला स्टेटमेंट है ये गलत है क्योंकि अधिक अधिकांश ये सांप जो होते हैं वो रात में आपको देखने को मिलेंगे, दिन में भी देखने को मिलते हैं जो अपने मतलब चलते हैं फिरते हैं गमन करते हैं, बट अधिकांश आपको रात्रिचर होते हैं ये, ठीक है। तो ये मतलब देखने को नहीं मिलता है, तो हमारा फर्स्ट वाला स्टेटमेंट गलत है और सेकंड और थर्ड सही है, तो हमारा ए वाला ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा थर्ड क्वेश्चन नंबर, तो इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित देशों पर विचार करना है, ठीक है। तो इसमें इराक है, ईरान है, ठीक है, सऊदी अरब है, जॉर्डन है और संयुक्त अरब अमीरात है, ठीक है। तो इसमें बताना है कौन सा देश फारस की खाड़ी के साथ सीमा साझा करता है। तो हमको ये जो हमारा ज्योग्राफी का क्वेश्चन है, ठीक है, मैप बेस्ड, तो इसमें देखो अगर बात करें फारस की खाड़ी की तो ये आ, इसमें देखने को मिलेगा आपको ईरान टच करता है इससे, ठीक है, इराक टच करता है, सऊदी अरब टच करता है और संयुक्त अरब अमीरात टच करता है, ठीक है। लेकिन ये जॉर्डन जो देखने को मिलेगा ये टच नहीं करता है, तो ये हमारा गलत हो गया स्टेटमेंट। एक दो तीन और पाँच स्टेटमेंट हमारा सही है, तो एक एक दो तीन पाँच, ठीक है, तो हमारा कौन सा ऑप्शन डी, ऑप्शन डी हमारा सही है, एक दो तीन पाँच हमारा सही हो गया इसमें, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, तो इसमें हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में इसे अधिक प्रभावी बनाने के लिए संशोधन किया गया है, तो वो क्या संशोधन है उसके बारे में हमको बताना है, ठीक है। तो फर्स्ट है कि इस योजना के तहत नामांकन को सभी किसानों के लिए स्वैच्छिक कर दिया गया है। सेकेंड है कि किसानों के हितों की रक्षा के लिए केंद्र प्रदत्त सब्सिडी पर कोई सीमा विद्यमान नहीं है। और सेकेंड थर्ड है हमारा कि बीमा कंपनियों को संग्रहित किए गए कुल प्रीमियम का 0.5 सूचना, शिक्षा और जो संचार गतिविधियों पर व्यय करना होगा, ठीक है। तो ये सही बात है, ये मतलब ये आ, किया गया है कि इसमें ये मतलब जितना भी आ, ये यहाँ से आएगा, ठीक है, बीमा कंपनियाँ जितना भी आ, जो ये प्रीमियम इकट्ठा करेंगी उसका 0.5% तो सूचना, शिक्षा और संचार की गतिविधियों पर व्यय करना पड़ेगा, ठीक है। और सेकेंड स्टेटमेंट भी सही है क्योंकि ये जो किसानों के हितों की रक्षा के लिए केंद्र प्रदत्त सब्सिडी पर कोई भी मतलब जो सीमा है वो कोई नहीं रखी गई है, ठीक है। और फर्स्ट वाला भी सही है क्योंकि ये चेंजेज किया ही गया है, क्योंकि पहले क्या होता था कि ये अनिवार्य था जो के के सी ये किसान क्रेडिट कार्ड से जो ये लोन लेते थे, ठीक है, तो उन पे ये अनिवार्य था और अदर के लिए स्वैच्छिक था, लेकिन अब उस उनके लिए भी स्वैच्छिक बना दिया गया है, ठीक है।
तो ये तीनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं, तो हमारा डी वाला ऑप्शन सही हो गया। और इसमें देखो खरीफ, रबी और जायद और जो कॉमर्शियल क्रॉप होती है उनके लिए प्रीमियम की अगर बात करें तो खरीफ में इसमें टू परसेंट देखने को मिलेगा, ठीक है। जो और रबी जो है उसके लिए वन पॉइंट फाइव प्रतिशत प्रीमियम देने को पड़ता है और जो कॉमर्शियल या हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स होती हैं उसके लिए पाँच प्रतिशत का ये मतलब जो तुम्हारा प्रीमियम देना पड़ता है इसमें, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव। तो इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी कॉफ़ी की खेती के लिए, जो कॉफ़ी की खेती है उसके लिए हमको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट हमारा सही है, ठीक है। तो इसमें अगर बात करें तो फर्स्ट वाला है कि कॉफ़ी के रोपण के लिए सीधी धूप आवश्यक है। सेकंड है कि कॉफ़ी के पौधों को प्रचुर मात्रा में वर्षा की आवश्यकता होती है। और थर्ड है कि इसकी खेती के लिए लौह तत्व पोटाश समृद्ध उपजाऊ मृदा सर्वाधिक उपयुक्त होती है। और फोर्थ है कि कॉफ़ी के पौधे जल भराव की दिशा में जो जल भराव की दशा होती है उसे सहन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो देखो ये जो हमारा स्टेटमेंट जो हमारा सही है, क्योंकि इन्हें जल की तो आवश्यकता ज़्यादा होती है, बट बट इनके लिए क्या होना चाहिए कि एक जल निकास वाली ढालू भूमियाँ इनके लिए आवश्यकता होती है जहाँ कॉफ़ी लगाई जाती है, तो इन्हें जल भराव की दशा ये सहन नहीं कर पाते हैं। तो ये तो हमारा स्टेटमेंट सही है। और सेकेंड जो कहा गया है कि इसमें जो लोह तत्व और पोटाश समृद्ध उपजाऊ जो मृदा सबसे उपयुक्त रहती है, तो ये भी हमारा स्टेटमेंट सही है, ठीक है। और इसमें प्रचुर मात्रा में वर्षा की आवश्यकता होती है, तो ये भी हमारा स्टेटमेंट सही है सेकेंड वाला। लेकिन फर्स्ट में जो कहा गया है कि सीधी धूप की आवश्यकता होती है, तो नहीं, ये गलत स्टेटमेंट है। इन्हें छायादार मतलब प्लेस की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो वहाँ पे अच्छे से वो मतलब ग्रो करती है और वो बहुत बेस्ट क्वालिटी की, मतलब अच्छी क्वालिटी की कॉफ़ी हमको वहाँ से प्राप्त होती है। तो हमारा दो, तीन और चार स्टेटमेंट सही है, तो हमारा सी वाला ऑप्शन इसमें सही हो गया, ठीक है। तो हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। और ये कॉफ़ी ये आपको जनरली देखने को मिलेगी, जैसे कर्नाटक है और केरल है, तमिलनाडु वाले क्षेत्र में ये देखने को आपको जनरली मिल जाती है, ठीक है। वहाँ पे बहुत काफ़ी मात्रा में उगाई जाती है। सेकेंड है सिक्स, नेक्स्ट है हमारा सिक्स क्वेश्चन नंबर। तो इसमें कहा गया कि सहकारी समितियों के बारे में हमको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट हमारा सही है। तो फर्स्ट है कि सहकारी समितियों के गठन का अधिकार एक मूल अधिकार है, ठीक है। और सेकेंड है कि संसद को बहुराज्य सहकारी समितियों को विनियमित करने हेतु विधि निर्माण की शक्ति होती है। ये सही बात है, ये संसद इसके इसके लिए मतलब रूल बना सकती है, कोई भी मतलब एक्ट पास कर सकती है, ठीक है। तो ये इसके पास शक्तियाँ होती हैं। और इसमें जो ये सहकारी समितियों का गठन करने का अधिकार, जो ये मूल अधिकार होता है, ये आपको फंडामेंटल राइट्स जो होते हैं, ठीक है, उसी के अंतर्गत जो ये फ्रीडम वाला सेक्शन होता है, तो उसी में उन्नीस उन्नीस ए के सब क्लॉज सी में आपको देखने को मिलेगा ये, ठीक है। तो हमारे दोनों स्टेटमेंट सही हैं, तो हमारा सी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। तो इसमें कहा गया है कि कण भौतिक विज्ञान के बारे में हमको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो फर्स्ट है कि C A C E R N CERN स्थित लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर में जो एटलस और जो सी एम एस प्रयोगों के द्वारा 2012 में हिग्स बोसान कणों की खोज की गई थी, ठीक है। सेकेंड है कि हिग्स बोसान अर्थात जो गॉड पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है, गॉड पार्टिकल्स यह बताता है कि किन कणों में द्रव्यमान मतलब जो बताता है कि आ, कि कणों में द्रव्यमान क्यों होता है उसके बारे में ये हिग्स बोसान बताता है, ठीक है, जो हमारे ये पार्टिकल वायुमंडल में घूमते रहते हैं उनके बारे में, ठीक है। तो ये दोनों स्टेटमेंट सही हैं क्योंकि ये सेरन जो स्विट्ज़रलैंड है, ठीक है, स्विट्ज़रलैंड और जनेवा का ये वहीं पे मतलब स्थित है, वहीं पे ये खोजे गए थे, तो ये दोनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं। तो हमारा सी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर एट। तो इसमें राज्यसभा के महासचिव के संदर्भ में बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो फर्स्ट है कि उसे राज्यसभा के सभापति द्वारा नियुक्त किया जाता है। सेकेंड है कि वह सदन के अभिलेखों की अभिरक्षा अभि वो मतलब जो सदन में अभिलेख होते हैं उन उसका अभिरक्षक होता है, मतलब उसको संरक्षित रखता है, ठीक है। तो ये तो फर्स्ट वाला स्टेटमेंट तो हमारा सही है क्योंकि सभापति जो होता है जो राज्य के सभापति द्वारा जो है राज्यसभा के महासचिव का नियुक्ति की जाती है और लोकसभा का जो महासचिव होता है वो उसकी जो है लोकसभा स्पीकर उसकी नियुक्ति करता है, ठीक है। तो ये तो स्टेटमेंट हमारा सही है और सेकंड भी सही है क्योंकि ये जो अभी जो मतलब अभिलेखों का अभिरक्षक होता है, ठीक है, मतलब उसकी सुरक्षा करता है, उनको अभिलेखों को सुरक्षित रखता है। तो हमारे ये दोनों स्टेटमेंट सही हैं, तो हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो गया। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन। तो इसमें अहोम राजवंश के बारे में हमको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो फर्स्ट है कि अहोम राजवंश एकमात्र राजवंश था जो मुगलों द्वारा अपराजित रहा है, मतलब मुगलों ने उसे नहीं पराजित किया है। सेकेंड है कि अहोम राजा पाइक के नाम से जाने जाने वाला बेगारों पर निर्भर थे ये, ठीक है। और थर्ड है कि अहोम जो ये राजाओं द्वारा जंगली हाथियों को पकड़ना और शाही एकाधिकार घोषित किया गया था इसको, मतलब जो जंगली हाथियों को पकड़ते थे, ठीक है। तो ये देखो हमारा थर्ड वाला स्टेटमेंट भी सही है और फर्स्ट भी सही है क्योंकि ये पाइक नाम से जाने जाने वाले बेगारों पर निर्भर थे अहोम राजा। और ये मतलब ईस्टर्न वाले पार्ट में आपको देखने को मिलेंगे जो नॉर्थ ईस्ट का पार्ट था, ठीक है, वहाँ पे ये मतलब म्यांमार और ब्रह्मपुत्र नदी जो है उसी के बीच में ये आपको देखने को मिलेंगे। वहीं पे पाइक विद्रोह और जो ये अहोम विद्रोह देखने को मिला था, ठीक है। तो ये तो हमारे दोनों स्टेटमेंट सही है, लेकिन ये फर्स्ट वाला गलत है क्योंकि इसमें जो ये आ, ये पराजित हुए थे मुगलों से, ठीक है, लेकिन मुगलों का ज़्यादा दिन तक यहाँ पे मतलब नियंत्रण स्थापित नहीं रह पाया था, तो ये हमारा गलत स्टेटमेंट हो गया, ठीक है। तो हमारा दो और तीन सही है, तो हमारा इसका सी वाला ऑप्शन सही हो गया, ठीक है, नहीं बी वाला ऑप्शन सॉरी, ठीक है। तो हमारा दो और तीन स्टेटमेंट इसका सही है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन। तो इसमें सी राजगोपालाचारी फार्मूला के बारे में हमको बताना है। तो फर्स्ट है कि इसे मुस्लिम इसने मुस्लिम बहुल क्षेत्रों में स्वनिर्णयन के अधिकार का प्रयोग करने की सिफारिश की थी। सेकंड है कि इसके तहत मुस्लिम लीग को भारत की स्वतंत्रता संबंधी कांग्रेस की मांग का समर्थन करना था। थर्ड है कि इस फार्मूले को गांधी जी का समर्थन प्राप्त था। तो ये सही बात है क्योंकि सी राजगोपालाचारी जो थे तो ये गांधी जी के समर्थक थे। और ये हमारा सेकेंड वाला स्टेटमेंट भी सही है क्योंकि मुस्लिम लीग को भारत की स्वतंत्रता संबंधी कांग्रेस की मांग का समर्थन किया था। और फर्स्ट भी सही है क्योंकि स्वनिर्णयन के लिए जो मुस्लिम बाहुल क्षेत्र थे वहाँ स्वनिर्णयन का अधिकार दिया था। तो ये तीनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं, तो सी वाला ऑप्शन सही हो गया इसमें, ठीक है। नेक्स्ट है अलेवन क्वेश्चन नंबर। तो इसमें कहा गया है कि दक्षिण भारत के मध्यकालीन, जो दक्षिण भारत का मध्यकालीन इतिहास के बारे में हमको बताना है कि ये जो पद दिए गए हैं मणिग्रामम और नाना देशी, तो ये किससे संबंधित थे। तो फर्स्ट ए ऑप्शन है हमारा ग्राम प्रधान से, सेकंड है कि भक्ति संतों के संप्रदाय से, सी है हमारा व्यापार संघों से और डी है कि उपहार के रूप में दिए गए गाँव के, ठीक है। तो देखो ये व्यापार संघ होते थे, उन्हीं के जो मुखिया होते थे उन्हीं को बोला जाता था, ठीक है। तो ये जो घोड़े का व्यापार करते थे, घोड़े वगैरह का व्यापार करते थे, उन्हीं के मुखिया होते थे, ठीक है। तो वो लोग संघ बनाते थे और उसका मुखिया डिक्लेयर करते थे, उन्हीं को मणिग्रामम और नाना देशी कहते थे, ठीक है। तो हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो गया। नेक्स्ट है ट्वेल्व क्वेश्चन नंबर। तो इसमें कहा गया है कि प्रायः सुर्खियों में रहने वाला जो ये पद है सदर्न ब्लास्ट अनुबंध और पुनरावर्तन की जो विभिन्न संख्या है यानी V N T R, V N T I R का मतलब अगर हम बताएं तो देखो वी एन टी आर की अगर हम बात करें तो इसमें जो वेरिएबल नंबर और टेंडम रिपीट रिपीट्स होते हैं, ठीक है, उन्हीं के बारे में हमको बताना है जो सदर्न ब्लॉ सदर्न ब्लास्ट होता है, ठीक है। तो इसमें ए ऑप्शन है कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग है, या कण भौतिकी को है, या कृत्रिम बुद्धिमत्ता को ये मतलब संदर्भित करते हैं। तो देखो ये बी वाला ऑप्शन सही है हमारा, ये डीएनए फिंगर प्रिंटिंग है उसी को ये संदर्भित करते हैं क्योंकि ये सदर्न ब्लास्ट जो होता है ये को मतलब जो सदर्न ब्लास्ट होता है इसके द्वारा क्या ये जो मतलब वेरिएबल नंबर टेंडम रिपीट्स जो होते हैं इसके द्वारा क्या इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके जो टिश्यू होते हैं उसमें उसमें से जो टिश्यूओं और या ब्लड का जो सैंपल वगैरह होता है उनसे क्या किया जाता है कि डीएनए की डीएनए का पता लगाया जाता है, ठीक है। तो इसीलिए ये मतलब बहुत ज़्यादा चर्चा में रहती है और डीएनए फिंगर प्रिंटिंग तो वैसे भी मतलब न्यूज़ में रहती है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा थर्टीन क्वेश्चन नंबर। तो इसमें कहा गया है कि ये मतलब बहुत लंबा चौड़ा ये स्टेटमेंट दिया गया है, उसके बारे में आपको बताना है कि, कि किस एक्ट के बारे में कहा जा रहा है। तो इस अधिनियम के विधायी और विधायीकरण जो विधायी कार्यकरण को गुप्त रूप से करने की बजाय सार्वजनिक रूप से संचालित करने और कार्यवाहियों से संबंधित रिपोर्टों की आधिकारिक रूप से प्रकाशित करने का प्रावधान कार्यकारी जो कार्यवाही संचालन और विनियमन की जो स्थायी आदेशों को अपनाया गया था। इसके तहत विधेयकों यानी जो बिल्स होते हैं, बिल्स को परिषद द्वारा पारित किए जाने से पूर्व प्रवर समितियां यानी जो सिलेक्शन कमेटियां होती हैं उनको संदर्भित करने का प्रावधान किया गया था। ठीक है, तो इस अधिनियम ने पहली बार विधायिका में अपने नियम और प्रक्रियाओं को निर्धारित करने का अधिकार दिया गया था। ठीक है, तो ये अधिकार जो पहली बार दिया गया था सिलेक्शन कमेटीज़ को उसके बारे में, तो ये किस एक्ट के अंतर्गत इसको ये प्रावधान किए गए थे? तो इसमें देखो ऑप्शन ए है कि सत्रह सौ चौरासी का ब्रिटिश इंडिया एक्ट, ठीक है। सेकेंड बी है कि 1833 का चार्टर एक्ट और अठारह सौ तिरपन का ये आपको चार्टर एक्ट है और ये अठारह सौ अट्ठावन का भारत सरकार अधिनियम है। ठीक है, तो इसका देखो सी वाला ऑप्शन है। इसमें जो अठारह सौ तिरपन का चार्टर एक्ट आया था उसी के अंतर्गत इन सिलेक्शन कमेटियों के ये अधिकार दिए गए थे। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। तो इसमें कहा गया है कि भारत में उच्चतम न्यायालय के कार्यकाल के संदर्भ में बताना है हमको। ठीक है, मतलब जो उच्च जो हाई कोर्ट है, सॉरी हाई कोर्ट जो है मतलब उच्च न्यायालय यानी हाई कोर्ट के बारे में उसके कार्यकाल जो कार्यकाल होता है उसके संदर्भ में हमको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो फर्स्ट है कि उच्चतम न्यायालय की अधिकारिता का विस्तार करने की शक्ति संसद में निहित होती है। ठीक है, और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को संबंधित राज्यों के राज्यपाल द्वारा नियुक्त किया जाता है। और थर्ड है कि उच्च न्यायालय द्वारा दो राज्यों के मध्य किसी विवाद का निपटारा किया जा सकता है। ठीक है, तो अगर इसमें बात करें तो देखो दो राज्यों के मध्य जो विवाद का निपटारा होता है ये आपको जो हाई कोर्ट नहीं करता है, ये आपको देखने को मिलेगा, ये सुप्रीम कोर्ट के अंडर में होता है और ये आर्टिकल 131 के अंतर्गत देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये तो हमारा गलत है। और इसमें जो न्यायाधीशों संबंधी जो नियुक्ति होती है उसकी जो नियुक्ति भी ये प्रेसिडेंट कराता है, ना कि राज्यपाल कराता है। राज्यपाल इसको शपथ दिलाता है, ना कि इसकी नियुक्ति करता है। ठीक है, तो ये हमारा गलत हो गया दोनों स्टेटमेंट, और फर्स्ट वाला सही है क्योंकि इसकी अधिकारिता जो उच्चतम न्यायालय की अधिकारिता का विस्तार करने की जो शक्ति होती है वो संसद के पास होती है। ठीक है, तो हमारा फर्स्ट वाला स्टेटमेंट ये सही है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। तो इसमें कहा गया है कि राष्ट्रीय कंपनी जो विधि अपील जो अधिकरण है, ठीक है, उसके बारे में हमको बताना है, यानी एन सी एल ए टी के बारे में, नेशनल जो company law appellate tribunal tribunal के बारे में। तो फर्स्ट है कि इसका गठन कंपनी एक्ट 2013 के तहत किया गया है। सेकेंड है कि अधिकरण के अध्यक्ष को उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश या उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश होना चाहिए। सेकेंड थर्ड है हमारा कि यह भारतीय दिवालिया और शोधन क्षमता अक्षमता बोर्ड तथा जो भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग द्वारा पारित आदेशों के विरुद्ध अपील सुनवाई कर सकता है, अपील की सुनवाई कर सकता है। ठीक है, तो ये देखो दो तीनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं जो N C L L A T के बारे में कहा गया है, ठीक है, और ये 2013 के एक्ट के अंतर्गत ही बनाया गया था। तो तीनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं, तो हमारा डी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 16। तो इसमें कहा गया कि जैव विविधता विरासत स्थल यानी बी एच एस घोषित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन से मापदंड होने चाहिए, ठीक है। तो फर्स्ट है उच्च स्थानिकता, सेकेंड है कि दुर्लभ और संकटग्रस्त प्रजातियों और की स्टोन प्रजातियों की उपस्थिति, और थर्ड है कि वन एवं वृक्ष आच्छादन की उच्च सघनता। तो इसमें देखो जो पैरामीटर इसके होते हैं, तो देखो उच्च स्थानिकता होती है और दुर्लभ और जो संकटग्रस्त प्रजातियां तथा की स्टोन प्रजातियों की उपस्थिति की इसमें बात की जाती है, ये भी पैरामीटर लिया गया है। लेकिन ये हमारा गलत है क्योंकि इसमें वन और वृक्ष आच्छादन की जो सघनता की बात की जाती है तो इसमें ये ऐसा पैरामीटर इंक्लूड नहीं किया गया है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जो विशिष्ट रूप से संवेदनशील पारितंत्र होते हैं उनको इसमें सेलेक्ट किया जाता है और इसका जो सिलेक्शन किया जाता है इसकी रिकमेंडेशन मतलब ये ऐसे स्थलों की सूची भेजी जाती है जो जो जैव विविधता विरासत स्थल के लिए ये स्टेट गवर्नमेंट इसका रिकमेंडेशन देती है, ठीक है। तो हमारा थर्ड स्टेटमेंट गलत है, फर्स्ट एंड सेकंड सही हो गया, तो ए वाला ऑप्शन हमारा सही हो गया इसका, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 17। तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन से न्यूनतम समर्थन मूल्य को निर्धारित करते हैं। तो फर्स्ट है कि मांग और आपूर्ति, सेकंड है कि वार्षिक वर्षा की मात्रा, और थर्ड है कि अंतर्राष्ट्रीय मूल्य प्रवृत्तियाँ, और फोर्थ है कि उपभोक्ताओं पर एमएसपी के संभावित प्रभाव। तो देखो इसमें जो न्यूनतम समर्थन मूल्य निर्धारित किया जाता है उसके पैरामीटर में अगर बात करें तो ये देखो थर्ड वाला फोर्थ वाला स्टेटमेंट तो सही है क्योंकि जो उपभोक्ताओं पर एमएसपी के जो संभावित प्रभाव पड़ते हैं उनको भी इसमें इंक्लूड किया जाता है, और इसमें अंतर्राष्ट्रीय हो या घरेलू मूल्य प्रवृत्तियां दोनों शामिल होती हैं, ठीक है। लेकिन ये जो वार्षिक वर्षा और जो इसकी मात्रा को इसमें इंक्लूड नहीं किया जाता, ऐसा कोई पैरामीटर नहीं है, और मांग और आपूर्ति को भी इसमें इंक्लूड किया जाता है। इसके साथ साथ जो लागत उत्पादन लागत होती है और उत्पादन लागत पर 50% तक जो है ये लाभ अर्जित करने के लिए ये रिकमेंड किया जाता है। और ये रिकमेंड रिकमेंडेशन देना देता कौन है, तो ये सी ए सी पी आयोग देता है इसको, ठीक है। तो ये हमारा 1, 3 और 4 स्टेटमेंट सही है, तो हमारा ए वाला ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा 18 क्वेश्चन नंबर। तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करो। तो फर्स्ट है कि बंद अर्थव्यवस्था में बचत व निवेश बराबर रहता है। सेकेंड है कि खुली अर्थव्यवस्था में बचे जो बचत है वो सदैव निवेश से अधिक होता है, तो ये कोई ज़रूरी नहीं है। देखो जैसे क्या होता है इसमें तुम्हारा मैटर करता है, जैसे इसमें इनफ्लो और आउटफ्लो की बात की जाती है। इनफ्लो अगर आ, मतलब ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है, और आउटफ्लो कम हो जाएगा तो ये तो कम हो जाएगा बचत। लेकिन अगर इनफ्लो मतलब इनफ्लो अगर जो ज़्यादा होता है और आउटफ्लो कम होता है तो अधिक हो सकता है। तो देखो ये अधिक और कम दोनों हो सकता है, तो ये तो हमारा स्टेटमेंट गलत हो गया। लेकिन फर्स्ट वाला सही है क्योंकि बंद जो अर्थव्यवस्था होती है, जो ओपन इकोनॉमी नहीं होती है, ठीक है, उसमें बचत और निवेश बराबर रहता है क्योंकि ना तो बाहर से कोई पैसा आना है और ना ही जाना है, ठीक है, तो जितना है उतना ही रहेगा। तो हमारा फर्स्ट वाला स्टेटमेंट इसका सही है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा 19 क्वेश्चन नंबर। तो इसमें कहा गया कि भारत में क्रांतिकारी आंदोलन के लिए मूल ग्रंथ के रूप में कार्य करने वाली पुस्तक जो बंदी जीवन किसके द्वारा लिखी गई थी। तो फर्स्ट है कि राम प्रसाद बिस्मिल, सेकंड है सतीन्द्र नाथ सन्याल और सी है हमारा योगेश चंद्र चटर्जी और डी है सूर्य सेन। तो इसका देखो अगर बंदी जीवन की पुस्तक की बात करें तो इसे सतीन्द्र सचीन्द्र नाथ सन्याल ने लिखा था। इनको जब सज़ा हुई थी, ठीक है, ये अंडमान निकोबार में जब जेल में थे तब इन्होंने लिखा था। क्योंकि ये इन्होंने क्या किया था, जो इन इन्होंने एक ग्रुप था जो गदर पार्टी थी उसको ज्वाइन किया गया था और उसके द्वारा ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकने की बात की थी और उसमें जो है उन्हीं जो गदर पार्टी की गतिविधियों में शामिल हुए थे, इसीलिए इनको सज़ा हुई थी और इन्हें तभी इन्होंने ये पुस्तक लिखी थी, ठीक है। तो ये मतलब एक बहुत ही क्रांतिकारी जो आंदोलनकारी थे और इन्होंने 1913 में एक अनुशीलन समिति भी गठित की थी जो एक क्रांतिकारी संगठन था, ठीक है। तो ये बहुत ही फेमस पर्सनालिटी थी, बंगाल से ये बिलोंग करते थे, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा ट्वेंटी क्वेश्चन नंबर। तो इसमें बताना है प्रकाश की जो प्रकाश तरंगे अनु अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं। सेकेंड है कि प्रकाश की फोटान ऊर्जा अवरक्त विकिरण से अपेक्षाकृत कम होती है और थर्ड है कि प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण सूर्य और सूर्योदय जो सूर्य अस्त और सूर्योदय के समय ये सूर्य लाल दिखाई देता है। और थर्ड है कि प्रकाश की तरंगें जितनी कम होती हैं यह उतना ही अधिक अपरिवर्तित होता है, ठीक है। तो देखो ये फोर्थ तो हमारा स्टेटमेंट सही है क्योंकि तरंग दैर्ध्य जितनी कम होगी उतना ही अपरिवर्तित होती, क्योंकि उसमें एनर्जी ज़्यादा होती है तो वो दूर तक मतलब जा सकती है, ठीक है। तो ये हमारा स्टेटमेंट सही है। थर्ड भी सही है क्योंकि इसमें जो सूर्यास्त और जो सूर्योदय होता है उस समय सूर्य लाल इसलिए दिखाई देता है क्योंकि लाल रंग जो होता है उसका प्रकीर्णन बहुत कम होता है। और जैसे ब्लू ग्रीन ये वाले होते हैं, ब्लू है, ठीक है, बैंगनी है, इसका प्रकीर्णन हो जाता है, इसीलिए ये लाल दिखाई देता है। तो ये भी हमारा सही है। और सेकेंड स्टेटमेंट ये गलत है, जो फोटान ऊर्जा होती है वो अवरक्त किरणों से इसमें जो एनर्जी होती कम नहीं होती, अधिक होती है, फोटान में अधिक होती है और अवरक्त में जो है ये कम देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो गया। और फर्स्ट वाला भी गलत है क्योंकि इसमें अनुदैर्ध्य तरंगे नहीं होती हैं, प्रकाश तरंगे, प्रकाश तरंगे आपको देखने को मिलेंगी जो अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं उनको जो है प्रकाश तरंगे कहते हैं। अनुदैर्ध्य तरंगे तो यांत्रिक तरंगे होती हैं जो किसी यंत्र के द्वारा समानांतर चलती हैं, गति करती हैं, ठीक है। तो ये गलत हो गया, तो हमारा थर्ड एंड फोर्थ स्टेटमेंट सही है, तो हमारा बी वाला ऑप्शन इसका सही है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। तो इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित मामलों में किसमें केंद्रीय सूचना आयोग यानी सी आई सी को किसी व्यक्ति से शिकायत प्राप्त करने और उसकी जांच करने की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो इसमें फर्स्ट वाला स्टेटमेंट है कि इसमें कहा गया है कि यदि उस व्यक्ति को अनुरोध की सूचना देने से इनकार कर दिया गया हो, ठीक है। और सेकंड है कि यदि उस व्यक्ति को विनिर्दिष्ट समय सीमा के भीतर सूचना के लिए अनुरोध का उत्तर नहीं दिया जाता है। थर्ड है कि यदि वह व्यक्ति विश्वास करता है कि उसे प्रदान की गई सूचना अपूर्ण, भ्रामक और मिथ्यापूर्ण है, ठीक है। तो मतलब किन अवस्था ये मतलब अवस्थाओं में उसकी जांच करने की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो देखो ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट सही हैं, क्योंकि अगर कोई शिकायत प्राप्त होती है किसी व्यक्ति से शिकायत प्राप्त होती है किसी उसकी जांच करने के लिए, तो ये मतलब ये सूचना देने से इनकार कर दिया है अगर उसने, और उसने समय सीमा में आ, के भीतर सूचना के अनुरोध का उत्तर नहीं दिया है, या फिर मतलब उस व्यक्ति का उस व्यक्ति जो वह व्यक्ति है वो विश्वास करता है कि उसे प्रदान की गई सूचना अपूर्ण या भ्रामक है, ठीक है। तो ये सी आई सी वी के साथ पास जा सकता है और उसकी जो है जो जांच करवाने के लिए कह सकता है, ठीक है। तो ये तीनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं, तो हमारा डी वाला ऑप्शन सही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है ट्वेंटी टू, तो उसमें कहा गया कि भारत में रोजगार परिदृश्य के संदर्भ में बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो फर्स्ट है कि शहरी क्षेत्रों की तुलना में ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करने वाले श्रम बल का अनुपात अधिक है। सेकंड है कि महिलाएं देश में कुल श्रम बल का पचास प्रतिशत हैं, लेकिन वे शहरी श्रम बल का एक तिहाई हैं, ठीक है। तो कौन सा इसमें स्टेटमेंट सही है? तो देखो जो इसमें कहा गया है कि तो फर्स्ट स्टेटमेंट तो सही है, क्योंकि शहरी की तुलना में जो ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करने वाला श्रम बल है ये लगभग आपको सत्तर प्रतिशत देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये तो हमारा सही है। और सेकेंड वाला जो ये हमारा गलत स्टेटमेंट है, क्योंकि इसमें आ, कुल देश के जो श्रम बल की पचास प्रतिशत बात की गई तो नहीं, ये लगभग आपको तीस प्रतिशत देखने को मिलेंगे। और जो ये मतलब शहरी श्रम बल में एक तिहाई कहा गया है तो नहीं, शहरी श्रम बल में ये आपको बीस प्रतिशत देखने को मिलेंगी और ये ग्रामीण में एक तिहाई देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो हमारा फर्स्ट वाला स्टेटमेंट केवल सही है, तो ए वाला ऑप्शन इसका सही हो गया। नेक्स्ट है ट्वेंटी थर्ड, तो इसमें कहा गया है कि भारत वन स्थिति रिपोर्ट के बारे में बताना है, ठीक है, कि कौन सा स्टेटमेंट हमारा सही है। तो फर्स्ट है कि देश का कुल वन और वृक्षा वृक्ष आच्छादित क्षेत्र उसके कुल भौगोलिक क्षेत्र का लगभग एक तिहाई है, ठीक है। सेकेंड है कि भारत के सभी राज्यों में कर्नाटक वृक्ष प्रजातियों में अधिकतम समृद्ध राज्य है। और सेकेंड थर्ड है हमारा कि कुल भौगोलिक क्षेत्र में प्रतिशत के रूप में वनावरण के मूल्य में अरुणाचल प्रदेश अग्रणी राज्य है, ठीक है।
तो देखो ये जो कुल भौगोलिक क्षेत्र में अगर प्रतिशत के बात के रूप में बात करें तो ये अरुणाचल प्रदेश नहीं, ये मिजोरम में आपको 85 प्रतिशत देखने को मिलेगा, ठीक है। और अरुणाचल प्रदेश में ये आपको 79 प्रतिशत देखने को मिलेगा वर्ण वनावरण। तो ये हमारा गलत हो गया। और ये सेकेंड स्टेटमेंट सही है क्योंकि कर्नाटक राज्य ऐसा है जहाँ मतलब बहुत विशिष्ट प्रजातियाँ बहुत अधिकतम पाई जाती हैं वहाँ पे, ठीक है। तो ये प्रजातियों के मामले में समृद्ध है, तो ये तो हमारा सही है। लेकिन ये फर्स्ट वाला स्टेटमेंट गलत है क्योंकि इसमें एक तिहाई नहीं है। ये आपको अभी जो दो हज़ार उन्नीस की रिपोर्ट आई थी, ठीक है, इसके अंतर्गत आपको चौबीस दशमलव फाइव सिक्स प्रतिशत ये वनावरण देखने को मिलता है। लेकिन जो स्टैंडर्ड होता है, जो वन पॉलिसी है, उसके अंतर्गत वन थर्ड होना चाहिए, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो गया। तो सेकेंड स्टेटमेंट केवल इसमें सही है, तो हमारा ए वाला ऑप्शन केवल सही हो गया इसका, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। तो इसमें विजयनगर दुर्गों के बारे में बताना है हमको कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो फर्स्ट है कि शहरों की किलाबंदी कृषि और जंगलों के साथ की गई थी। सेकंड है कि शहरों के लिए एक पंक्ति की किलाबंदी की आ, की गई थी। और थर्ड है कि हमारा किलों के निर्माण में कहीं भी गारा या जोड़ने वाले मसाले का प्रयोग नहीं किया गया था। और फोर्थ है किलों के प्रवेश, जो किले के प्रवेश द्वार तुर्की वास्तुकला से प्रभावित थे। तो ये तो सही है, जो किलों के प्रवेश द्वार थे वो तुर्की जो वास्तुकला थी उसी के आधार पर बने थे और इसमें किसी भी जोड़ने वाले मसालों का इस्तेमाल नहीं किया गया था। इसमें आपको देखने को मिलेगा जो पत्थर थे और जो मलबा था उसी को मतलब पत्थर डाल के और मलबा डाल दिया जाता था बीच में, तो उससे ये दीवारें बनाई गई थी, ठीक है। तो ये भी हमारा स्टेटमेंट सही है। लेकिन ये कहा गया है कि एक पंक्ति की शहरों की किलाबंदी एक पंक्ति के लिए की गई थी, तो नहीं, ये सात पंक्तियों की थी, तो ये गलत है स्टेटमेंट। और ये फर्स्ट वाला भी सही है क्योंकि शहरों के साथ साथ एक कृषि और जंगलों का भी मतलब किलेबंदी की जाती थी। तो एक, तीन और चार स्टेटमेंट सही है हमारा, तो हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो गया। और इससे जो ये किलाबंदी की गई थी तो इससे एक जो जो यात्री आया था विदेशी अब्दुल रज़ाक, ठीक है, ये बहुत मतलब इससे प्रभावित भी हुआ था। नेक्स्ट है हमारा ट्वेंटी फाइव, तो इसमें बताना है सु सुआलकुची और पोचमपल्ली पैठान के बारे में बताना है, ये किस स्थानों में उभयनिष्ठ हैं, ठीक है। तो भूमिगत गुफा प्रणालियाँ हैं यहाँ पर, या रेशम उत्पादन केंद्र हैं, जलाशय हैं, या यूरेनियम निक्षेप हैं, ठीक है। तो इसका देखो बी वाला ऑप्शन है, ये रेशम उत्पादन केंद्र हैं। ये सुआलकुची की अगर हम बात करें तो ये आपको असम में देखने को मिलेगा, ये रेशम स्थल है, ठीक है। और ये पोचमपल्ली जो है ये आपका आंध्र प्रदेश में है, और पैठान जो देखने को मिलेगा ये आपको महाराष्ट्र में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये रेशम जो उत्पादक केंद्र जो हैं। और इंडिया में अगर बात करें तो देखो इंडिया में जो मलबरी, टसर, इरी और मूंगा चारों किस्म के रेशम का उत्पादन किया जाता है। और ये हमारे इंडिया का स्टेटस है जो मतलब पहला देश ऐसा है जहाँ चारों प्रकार की ये रेशम की जो प्रजातियाँ पाई जाती हैं, ठीक है। तो ये भी इम्पोर्टेंट है, ऐसा स्टेटमेंट पूछा जा सकता है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।